हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग बिहार के भूगोल के अंतर्गत जल संसाधन एवं प्रवाह तंत्र के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जल संसाधन एवं प्रवाह तंत्र। जल है तो जीवन है, जल जीवन की आधार वस्तु है और जल नहीं तो जीवन नहीं, अर्थात जल के बिना जीवन की कल्पना करना संभव नहीं है। आगे है, जल अर्थात नदी के निकट अर्थात नदी के किनारे ही मानव संस्कृति और सभ्यता का निर्माण एवं विकास हुआ है। आपने इतिहास की कक्षा में जरूर पढ़ा होगा कि मानव संस्कृति एवं सभ्यता का निर्माण एवं विकास कहाँ हुआ, तो सर्वप्रथम नदियों के किनारे। आज भी प्राणी जगत के लिए जल जीवनदायिनी बनी हुई है, अर्थात आज भी प्राणी जगत के लिए जल जो है जीवन देने वाली है, इसलिए जल को अमृत की संज्ञा दी गई है। बिहार को जल संसाधनों का समृद्ध अवदान प्राप्त है, अर्थात बिहार में ढेर सारा जल संसाधन है। साथ ही वार्षिक वर्षापात का औसत भी यहाँ का अर्थात बिहार का काफ़ी अच्छा है, जो कि आपको यहाँ दिया गया है कि बिहार का औसतन वर्षा दर कितना है, तो 1013 mm। आगे है, हालांकि राज्य में न तो वर्षापात का वितरण एक समान है और न ही जल संसाधन का। इसके कारण अलग-अलग जिलों में सिंचाई के आच्छादन जो है असमान है, अर्थात विभिन्न जिलों के सिंचाई के आच्छादन में अंतर है। गंगा नदी द्वारा लाई गई उर्वर जलोढ़ मिट्टी और प्रचुर जल संसाधन, खासकर भूमिगत जल संसाधन बिहार के कृषि का आधार तैयार करते हैं। इससे यह प्रश्न निकलता है कि बिहार का कृषि का आधार तैयार कौन करता है, तो यहाँ के अर्थात गंगा नदी द्वारा लाई गई उर्वर जलोढ़ मिट्टी और प्रचुर जल साधा सॉरी प्रचुर जल संसाधन और खासकर भूमिगत जल संसाधन। आगे है, इसलिए बिहार में जल संसाधनों के धार्मिक, आर्थिक और सभी प्रकार के महत्व को देखते हुए उन्हें विशेष स्थान दिया गया है कि नहीं तो जल संसाधन को, परंतु नदियों के कारण जहाँ एक ओर बिहार वासियों को बहुत प्रकार के सुविधाएँ मिलती है, वहीं दूसरी ओर नदियों के कारण ही यहाँ विभीषिकाएँ आती है और मानव क्षति पहुँचता है। अब है जल संसाधन। जल पृथ्वी के लगभग दो तिहाई भाग पर विस्तृत है, अर्थात यह जो जल है पृथ्वी के कुल भाग का दो तिहाई भाग पर फैला हुआ है। पृथ्वी की सतह पर लगभग 1400 मिलियन घन किलोमीटर जल है, अर्थात यह दो तिहाई बराबर लगभग 1400 मिलियन घन किलोमीटर। आगे है, संपूर्ण जल का लगभग 32 प्रतिशत ही शुद्ध जल है, अर्थात जब आप 1400 का 32 प्रतिशत निकालिएगा तो लगभग उतना ही संपूर्ण पृथ्वी पर शुद्ध जल है, जिसमें भी सॉरी जिसमें कि पचहत्तर दशमलव दो प्रतिशत ध्रुवों पर बर्फ के रूप में जमा हुआ है। यहाँ गलती से जाम लिखा गया है, लेकिन यहाँ क्या होगा, ध्रुवों पर बर्फ के रूप में जमा हुआ है और जो बच गया अर्थात 100 में से पचहत्तर दशमलव दो घटाने पर हमें इतना प्राप्त होगा, अर्थात इतना जो जल प्रतिशत है वह भूमिगत जल के रूप में उपलब्ध है। तो याद रखेंगे पचहत्तर दशमलव दो प्रतिशत जो जल है वह ध्रुवों पर जमा हुआ है और बाकी जो जल है वह भूमिगत जल के रूप में उपलब्ध है और जो शेष बच गया वह जल झीलों में, नदियों में, वायुमंडल में और नमी मिट्टी तथा वनस्पतियों में उपलब्ध है। अब आगे है नेक्स्ट पॉइंट, जल की जो मात्रा बिहार की नदियों, झीलों तथा भूमिगत जल के रूप में पाए जाते हैं वही उपयोग में लाए जाते हैं। आगे है विश्व के धरातलीय क्षेत्र का लगभग दो दशमलव चार पाँच प्रतिशत जल संसाधन का चार प्रतिशत और जनसंख्या का सोलह प्रतिशत भाग भारत में पाए जाते हैं। आपने बिहार की जनगणना में पढ़ा होगा कि विश्व के धरातलीय क्षेत्र का लगभग दो दशमलव चार पाँच प्रतिशत जल संसाधन का चार प्रतिशत और जनसंख्या का सोलह प्रतिशत भाग भारत में पाए जाते हैं। आगे है देश भर में वर्षा से प्राप्त कुल जल की मात्रा चार हजार घन मीटर है। तो पूरे भारतवर्ष में वर्षा से प्राप्त कुल जल की मात्रा कितनी है? तो 4000 घन किलोमीटर। आगे है धरातलीय जल और पुनः पूर्ति योग भौम जल की उपलब्धता लगभग अठारह सौ उनहत्तर घन किलोमीटर है। इसमें से 60 प्रतिशत अर्थात इसमें से 60 प्रतिशत जो जल है उसका उपयोग संभव है। इस प्रकार देश में उपयोगी जल संसाधन 1122 घन किलोमीटर है। इसे आप लोग मेंस राइटिंग में लिखने के लिए नोट कर लें। अब आइए चलते हैं अगले पॉइंट पर। बिहार में जल संसाधनों को दो भागों में बांटा गया है। पहला है धरातलीय जल संसाधन और दूसरा भूमिगत जल संसाधन। अब आइए दोनों को बारी बारी से समझते हैं कि धरातलीय जल संसाधन में कौन-कौन आते हैं। तो पहला धरातलीय जल संसाधन, जिसमें नदियों, झीलों, तालाबों तथा अन्य छोटे जलाशयों के रूप में मिलने वाले जल आते हैं। अर्थात कह सकते हैं कि धरातल के ऊपर जो जल पाए जाते हैं उसे हम लोग धरातलीय जल संसाधन कहते हैं, जिसके अंतर्गत नदियां आती हैं, झील, तालाब तथा अन्य छोटे जलाशय आते हैं। अब है भूमिगत जल संसाधन। वर्षा की कुल मात्रा का जो 790 अरब घन मीटर जल भूमि में रिश्ता हुआ, जिसमें से लगभग 433 अरब घन मीटर मिट्टी की ऊपरी सतह तक पहुंचता है। शेष जल धरातल के नीचे प्रवेश स्तर तक पहुंचता है, जिसे कुआं आदि खोदकर प्राप्त किया जा सकता है। बिहार में भूमिगत जल वितरण समान नहीं है। कहने का मतलब क्या हो गया कि भूमिगत जल संसाधन कहाँ पाया जाता, तो यह भूमि के नीचे, जिसे हम लोग कुओं के द्वारा या फिर चापाकल मोटर लगाकर पृथ्वी के अंदर से अर्थात भूमिगत से जिस जल का हम लोग उपयोग करते हैं वही जल जो है भूमिगत जल संसाधन है। बिहार के विभिन्न क्षेत्रों में भूमिगत जल वितरण असमान है, अर्थात बराबर नहीं है। अब है बिहार में जल संसाधन, जिसका पहला पॉइंट है बिहार में जल संसाधन के अनेक स्रोत हैं, जिसमें से मुख्य स्रोत है नदियों और प्रवाह तंत्र, दूसरा जलप्रपात एवं जलकुंड और तीसरा है बरसाती पानी। तो ये थे बिहार में जल संसाधन के स्रोत। आगे है, बिहार में प्रवाह प्रणाली को दो भागों में बांटा गया है। कौन-कौन? तो पहला हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदियां और दूसरा पठारी भाग से निकलने वाली नदियां। याद रखेंगे, बिहार में प्रवाह प्रणाली को कितने भागों में बांटा गया? तो दो भागों में। कौन-कौन? हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदियों में और दूसरा पठारी भाग से निकलने वाली नदियों में। अब आइए इन दोनों को हम लोग बारी-बारी से समझते हैं कि कौन हिमालय से निकलनी सॉरी निकली हुई नदियां हैं। वे नदियां जो हिमालय पर्वत से निकलती है और उत्तरी मैदान में दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व की ओर बहती हुई गंगा नदी में मिल जाती है। नाम से ही प्रतीत हो रहा है, वैसी नदियां जो हिमालय से निकलती हो उसे हम लोग हिमालय से निकली हुई नदियां कहते हैं। और यह नदियां जो है बिहार के उत्तरी मैदान में फैली हुई है और यह जो है दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाह होती है और प्रवाह होकर अंत में गंगा नदी में मिल जाती है। इसके अंतर्गत अर्थात हिमालय से निकली हुई नदियों के अंतर्गत गंगा, घाघरा जिसे सरयू भी कहा जाता है, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला, कमला बलान एक है, कमला बलान, कोशी, महानंदा आदि नदियां सम्मिलित हैं। अर्थात हिमालय से निकलने वाली नदियों के ये सभी नाम हैं। आगे है इसके बाद माही, गंडक, जीवद, तिलयुगा, घेमोरा, पजार, बाया, लखनदेई, अधवारा, खिरोई, व्याघ्रमुखी, झरही, दाही, जमुनिया, जीवत करे, कमला बालान, भूथी बलान, कौशिकी, शौरा, पनार कंवल, कंकई, मेची, कौशिकी की उपधाराएं। बेती, धेमुरा, तिलबा, परवान, चिलोनी, हैयाधर, इच्छाधर, काली, कोसी इत्यादि नदियाँ ये सभी जो हैं हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हैं। यही नदियाँ उत्तर बिहार के भूखंड को सिरजती है। अर्थात ये सभी नदियाँ उत्तर बिहार में फैली हुई है। अब आगे है, हिमालय से निकल निकलने वाली नदियाँ बरसात के समय बाढ़ उत्पन्न करते हैं, बल्कि कॉप एवं सिल्ट भी जमाव करते हैं। ये नदियाँ मार्ग परिवर्तन भी करते हैं। अब दूसरा है पठारी भाग से निकलने वाली नदियाँ। बिहार का यह दूसरी नदी प्रवाह तंत्र है। एक प्रवाह तंत्र था हिमालय से निकलने वाली नदी और दूसरा है पठारी भाग से निकलने वाली नदी। तो यह है बिहार का दूसरा नदी प्रवाह तंत्र। पठारी भाग से निकलकर नदियाँ गंगा नदी में मिल जाती है। हिमालय से निकलने वाली नदियाँ भी गंगा में मिलती है और पठारी भाग से निकलने वाली नदियाँ भी गंगा में मिलती है। पठारी भाग से निकलने वाली नदियों के अंतर्गत कर्मनाशा, सोन, पुनपुन, फल्गु, शकरी, पचाने, मान, काऊ, मोरहर, हरोहर, चानन, उत्तरी कोयल, अजय, क्यूल, घोंघा, मोहानी, बुढ़वा आदि नदियाँ तथा कई छोटी नदियाँ जो हैं पठारी भाग से निकलने वाली नदियों के अंतर्गत आते हैं। अब आगे है कर्मनाशा नदी कैमूर पहाड़ी के पूर्व भाग से निकलकर अपने प्रवाह मार्ग द्वारा बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा सॉरी बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती है। कर्मनाशा नदी के बारे में याद रखेंगे कि कर्मनाशा नदी कहाँ है, तो यह जो है बिहार के पूर्वी भाग में स्थित है और यह बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा बनाती है। रोहतास जिले में चौसा के निकट यह गंगा में मिल जाती है। सॉरी, यह बिहार के पूर्वी भाग में नहीं बल्कि बिहार के दक्षिण पश्चिम भाग में है। अब आगे है छोटा नागपुर पठार से आने वाली नदियों में बालू का अंश अधिक रहता है। हजारीबाग के पठारी भाग से निकलने वाली फल्गु नदी गया में विशाल रूप से सॉरी गया में विशाल रूप धारण कर लेती है। आगे है वर्षा ऋतु में छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली नदियों में भारी मात्रा में जल प्रवाहित होता है, परंतु ग्रीष्म ऋतु में अर्थात गर्मी के दिनों में या तो पूरी तरह से यह सूख जाता है या फिर नाले के सदृश अर्थात नाले की तरह दिखाई देता है।
कौन? तो छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली नदी। आगे है हिमालय से निकलने वाली नदियाँ तथा छोटा नागपुर पठार से निकली हुई नदियाँ दोनों मिलकर बिहार के धरातलीय स्वरूप को विकसित करती है। तो याद रखेंगे, बिहार का धरातलीय स्वरूप किन किन से विकसित हुआ है? तो हिमालय से निकलने वाली नदियों से और छोटा नागपुर से, सॉरी, छोटा नागपुर पठार से निकली हुई नदियों से। आगे है बिहार की अधिकांश नदियों का जल स्रोत नेपाल की दक्षिणी सीमा के वन क्षेत्र है, जो हिमालय की तराई में स्थित है, या फिर ये नदियाँ विंध्याचल की पहाड़ियों से तथा छोटा नागपुर की पठारी पहाड़ियों से शुरू होती है। आगे है गंगा नदी बिहार के प्रवाह तंत्र का मुख्य आधार है। कौन सी नदी बिहार के प्रवाह तंत्र का मुख्य आधार है? तो गंगा नदी। आगे है बिहार की मुख्य नदियों पर 80 प्रतिशत बिहार की जनसंख्या निर्भर करती है। अब आगे है मानसून में जल की उपलब्धता तथा नदियों का जल प्रवाह भूगर्भीय जल के स्तर तथा जल आपूर्ति के संतुलन को बनाए रखता है। कौन जो है जल आपूर्ति के संतुलन को बनाता? तो मानसून में जो जल की उपलब्धता होती है तथा नदियों का जो जल प्रवाह होता है वह भूगर्भीय जल के स्तर तथा जल आपूर्ति को संतुलित किए रहता है। अब आगे है, ये नदियाँ बिहार में जल विद्युत का स्रोत होते हैं। ये नदियाँ सिंचाई के लिए जल उपलब्ध कराती है। कौन? तो उत्तर बिहार की नदियाँ और दक्षिण बिहार की नदियाँ, ये सभी नदियाँ जो हैं जल विद्युत का स्रोत है और सिंचाई के लिए जल उपलब्ध कराती हैं। ये नदियाँ जल परिवहन का मार्ग प्रस्तुत करते हैं, साथ ही साथ मत्स्य प्राप्ति अर्थात मत्स्य पालन के लिए और अन्य व्यवसाय में भी इन नदियों का उपयोग किया जाता है। बिहार की नदियों का अपवाह तंत्र मुख्यतः पादप आकार किस्म की है। यह प्रारूप दोनों दिशाओं से आने वाली नदियों में बनते हैं। कौन-कौन दिशा? तो एक उत्तर से अर्थात हिमालय से आने वाली नदियां और दूसरी दक्षिण से अर्थात पठारी भाग से आने वाली नदियों के बारे में बताया जा रहा है। आगे है बिहार की नदियों को जल प्रवाह, स्थिति व दिशा के आधार पर मुख्यतः तीन भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन? तो प्रथम वर्ग में है, इस वर्ग में सरयू, गंडक, बागमती, कमला बलान, कोसी एवं महानंदा नदी को रखा जा सकता है, जो उत्तर से आकर गंगा नदी में मिलती है। तो यह था प्रथम वर्ग के अंतर्गत। वहीं द्वितीय वर्ग के अंतर्गत, इस वर्ग के अंतर्गत सोन, पुनपुन, उत्तरी कोयल, चानन, फल्गु, सकरी, पंचाने एवं कर्मनाशा नदियां आती है, जो दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार से आकर गंगा में मिलती है। तो ये थे द्वितीय वर्ग की नदियां। वहीं तृतीय वर्ग के अंतर्गत कौन कौन सी नदी को रखा गया? तो इसके अंतर्गत दामोदर नदी, बराकर नदी, स्वर्ण रेखा नदी, दक्षिण कोयल, शंख व अजय आदि नदियों को दक्षिणी भाग में प्रवाहित होते हैं। तो यह था तृतीय वर्ग की नदियां जो दक्षिणी भाग के अंतर्गत प्रवाहित होते हैं। तो आप लोगों ने क्या क्या समझा? जो नदी उत्तर से गंगा में आकर मिलती है उसे प्रथम वर्ग में रखा गया। द्वितीय वर्ग में जो दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार से आकर गंगा में मिलती है और तृतीय वर्ग के अंतर्गत जो दक्षिणी भाग में प्रवाहित होती है उसे तृतीय वर्ग में अर्थात तीसरे वर्ग में रखा गया है। अब है बिहार की नदियाँ। प्राचीन काल से ही अन्य प्राकृतिक संसाधनों के साथ नदियों का यहाँ विशेष महत्व रहा है। कहाँ? तो बिहार में। बिहार में नदियों के धार्मिक, आर्थिक सभी प्रकार के महत्व को देखते हुए उसे विशेष स्थान प्रदान किया गया है। गंगा एक नदी ही नहीं बल्कि यह बिहारी संस्कृति का एक प्रतीक भी है। बिहारी सभ्यता एवं संस्कृति के निर्माण एवं विकास में यहाँ की नदियों का अप्रतिम स्थान रहा है। जिलों में प्रवाहित नदियाँ। अब हम लोग पढ़ेंगे किस जिले में कौन-कौन सी नदियाँ प्रवाहित होती है उनके बारे में। पहला दिया गया है गया जिले के बारे में। गया जिले में सोन, पुनपुन और फल्गु नदी बहती है। शाहाबाद जिले में गंगा, सोन, कर्मनाशा, काऊ, कुदरा, दुर्गावती और सुआरा नदी बहती है। मुजफ्फरपुर जिले में गंगा, बड़ी गंडक, बागमती बागमती की सहायक नदियाँ, छोटी गंडक और बया नदी बहती है। दरभंगा ज़िले में गंगा नदी, बया नदी, छोटी या बूढ़ी गंडक, बागमती, करे, कमला और तिलयुगा नदी बहती है। अगला है चंपारण ज़िले में बहने वाली नदियों के नाम है बड़ी गंडक, छोटी गंडक या शिकरान, लालबेगी और धनौती, बागमती, उड़िया, धोरम, पंडई, मसान और अन्य नदियाँ, ये सभी जो है चंपारण ज़िले में बहने वाली नदियाँ हैं। सारण में बहने वाली नदियों के नाम है गंगा, सरयू, बड़ी गंडक, झड़ी और खनवा। मुंगेर ज़िले में बहने वाली नदियाँ हैं गंडक, छोटी या बूढ़ी गंडक, बालान नदी, बागवती, तिलयुगा, क्यूल, कंजन, अजय और मनी नदी। पटना ज़िले में बहने वाली नदी है गंगा नदी, सोन नदी, पुनपुन, मोरहर, दरधा, फल्गु, मैथुन, पंचाना और सकरी नदी ये पटना ज़िले में बहने वाली नदी है। इन नदियों को आप लोग ज़रूर ध्यान में रखेंगे क्योंकि यह बिहार की राजधानी पटना में बहने वाली नदी है। अगला प्रश्न है, भागलपुर ज़िले में बहने वाली नदी है गंगा, तिलयुगा, बती, धीमड़ा, तलवा, पड़वान, दूषण, चलौनी, लोरन, कटना, दाऊस, घघरी, चानन और कोशी नदी। अगला प्रश्न है, सॉरी आगे है, पूर्णिया ज़िले में बहने वाली नदी, पूर्णिया ज़िले में बहने वाली नदी है कोशी नदी, काला कोशी, सौड़ा, महानंदा और महानंदा की सहायक नदियाँ कंकई, पनार, नगर और लिबरी नदी। तो ये थे विभिन्न जिलों में बहने वाली नदियों के नाम। अब आगे है बिहार की प्रमुख नदियों का प्रवाह तंत्र। किसी भी प्रदेश में प्रवाह तंत्र की उत्पत्ति तथा समय के साथ विकास दो मुख्य कारकों द्वारा निर्धारित तथा नियंत्रित किए जाते हैं। पहला है प्रारंभिक धरातलीय सतह की प्रकृति तथा ढाल और दूसरा है भौतिकीय संरचना अर्थात वलय, भ्रंश, विदर, संधि, नति नतिलंब तथा शैल प्रकार। अब है प्रवाह तंत्र की सरिताओं को दो प्रमुख वर्गों में अर्थात दो प्रमुख भागों में बांटा गया है। कौन कौन? तो पहला है कर्मवती सरिता और दूसरा अकर्मवती सरिता। कर्मवती सरिता उसे कहते हैं जो क्षेत्र विशेष के ढाल के अनुरूप प्रवाहित होता है, अर्थात जो क्षेत्र विशेष के ढाल के अनुरूप बहता है उसे हम लोग कर्मवर्ती सरिता कहते हैं। और जो प्रादेशिक ढाल का अनुसरण नहीं करता तथा भौमिकीय संरचना के प्रतिकूल अर्थात विपरीत प्रवाहित होता उसे हम लोग अक्रमवर्तीय सरिता कहते हैं। अब आगे है गंगा नदी का प्रवाह तंत्र। गंगा नदी का उद्गम स्थल उत्तरांचल राज्य गढ़वाल हिमालय में 6600 मीटर की ऊंचाई पर स्थित गंगोत्री ग्लेशियर में है। गंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो यह गंगोत्री है। इसका नाम तब पड़ता है जब इसके दो शीर्ष नदियां अलकनंदा तथा भागीरथी का संगम देवप्रयाग में होता है। गंगा नदी गंगा कब कहलाती? तो जब अलकनंदा तथा भागीरथी नदी का संगम देवप्रयाग में होता है तो वहाँ से अब यह अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी मिलकर गंगा नदी कहलाती है। गंगा नदी हरिद्वार के निकट मैदानी भाग में प्रवेश करती है। याद रखेंगे, गंगा नदी कहाँ मैदानी भाग में प्रवेश करती तो हरिद्वार के निकट। अब आगे है, बिहार तक आते आते गंगा में यमुना नदी, गोमती नदी, घाघरा नदी जिसे सरयू नदी भी कहा जाता है, धौली नदी, पिंडार, अलकनंदा, मंदाकिनी, रामगंगा आदि नदियां मिल जाती है। तो ये सभी नदियां हैं। जब गंगा नदी गंगोत्री से निकलकर बिहार में आती है उसके दौरान ये सभी नदियां गंगा नदी में मिल जाती है। अब आगे है, गंगा भोजपुर और सारण जिलों की सीमा बनाती है। सॉरी, गंगा भोजपुर और सारण जिलों की सीमा बनाती हुई चौसा को निकट बिहार में प्रवेश करती है। ये प्रश्न भी आपको बीपीएससी के पीटी में पूछा गया है कि गंगा जो है बिहार में कहाँ से प्रवेश करती, तो जिसमें एक ऑप्शन था चौसा, तो चौसा के निकट बिहार में गंगा नदी प्रवेश करती है। यह बिहार में पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर प्रवाहित होती है। बिहार में मैदानी प्रवाह तंत्र का आधार गंगा नदी है।
अब आगे है, पूर्णिया की महानंदा को छोड़कर उत्तर बिहार तथा दक्षिण बिहार की समस्त नदियों के आधार जल भंडार को बिहार की भूमि में ही यह अपने में समेट लेती है। अब आगे है, बिहार से बाहर हो जाने पर महानंदा, मयूराक्षी, अजय तथा दामोदर को भी अपने में गंगा नदी समेट लेती है। गंगा और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बिहार के मैदान का निर्माण हुआ है। बिहार के मैदानों का निर्माण किससे हुआ? तो गंगा और उसकी सहायक नदियों के द्वारा। गंगा तट पर बक्सर, पटना, सोनपुर, पहलेजा, बाढ़, मोकामा, मुंगेर, बेगूसराय तथा मनिहारी नगर बसे हैं, वह घाट स्थित है। तो याद रखेंगे कि ये सभी शहर जो हैं गंगा नदी के किनारे बसे हैं। अब आगे है, बिहार में गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो बिहार में गंगा नदी की कुल लंबाई लगभग 445 किलोमीटर है। यह नदी पश्चिम बंगाल के फरक्का के बाद बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहां इसे पद्मा कहा जाता है। यह प्रश्न भी काफ़ी बार पूछा गया है कि गंगा नदी को बांग्लादेश में क्या कहा जाता? तो गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। इस क्षेत्र में यह नदी कई धाराओं में बंटकर डेल्टा का निर्माण करती है और बंगाल की खाड़ी में अंत में जाकर गिर जाती है। अब है आगे घाघरा अर्थात सरी सॉरी सरयू नदी का प्रवाह तंत्र। घाघरा अर्थात सरयू नदी का उद्गम स्थल नामपा जो कि नेपाल में स्थित है। याद रखेंगे घाघरा का उद्गम स्थल कहाँ है? तो नामपा जो कि नेपाल में है। यह नदी सरयू अथवा देवा अथवा गोगरा के नाम से भी जाना जाता है। घाघरा नदी को किस किस नाम से जानते हैं? तो सरयू, देवा और गोगरा के नाम से। उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में स्थित जिलों से प्रवाहित होकर घाघरा, गंडक, दोआब अथवा पुराने सारण मैदान की पश्चिमी सीमा बनाती है। यह दोआब किसे कहते हैं? तो दो नदियों के बीच की भूमि को। तो यहाँ है घाघरा नदी और गंडक नदी, इन दो नदियों के जो बीच की भूमि है वह पुराने सारण मैदान की मैदान की पश्चिमी सीमा है। अब आगे है, यह लगभग तिरासी किलोमीटर बिहार में बहती है, जो गुठनी के निकट शुरू होती है और गंगा नदी में छपरा और रिवेलगंज के बीच कोटवा पट्टी रामपुर के निकट गंगा में मिल जाती है। अब आगे है नेक्स्ट पॉइंट, बिहार में इसकी सहायक नदियां हैं छोटी गंडक, खौना, झरही, दाहा, सोंडी एवं तेल नदी। नेक्स्ट पॉइंट है, घाघरा प्रवाह प्रणाली की मुख्य विशेषता यह है कि यह प्रायः मार्ग परिवर्तन अर्थात मार्ग बदला करती है। तो आज के लिए हम लोग यहीं रहने देते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे गंडक प्रवाह तंत्र से। तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।